नमस्कार आप सभी को। AVERAGE में arithmetic progression पर बेस्ड क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं, चाहे बैंक एग्जाम हो या एसएससी एग्जाम हो। तो चलिए हम सबसे पहले इसका कॉन्सेप्ट समझते हैं जल्दी से और फिर हम इस पर बेस्ड सवाल सॉल्व करेंगे। तो arithmetic progression, जैसा कि आप जानते हो कि जो एक इस टाइप की सीरीज जहां पर दो कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स के बीच का जो डिफरेंस है वो हमेशा कांस्टेंट रहता है। जैसे कि अगर मैंने पहला टर्म माना ए, तो दूसरा टर्म मैंने माना ए प्लस डी, तीसरा टर्म माना ए प्लस टू डी, है ना, फोर्थ टर्म मैंने माना A plus three D and so. ठीक है, इस तरीके से सीरीज आ, चल रही है, राइट। तो A is the first term and D is common difference. तो अगर मैं इसके सम ऑफ एन टर्म्स की बात करूं, है ना, सपोज ये एन टर्म्स इस सीरीज में है, तो सम ऑफ एन टर्म्स होता है n by two, two A plus n minus one into D, right, ठीक। और इसका जो एन वा टर्म होगा ना, एन वा टर्म वो होगा ए प्लस, जैसे देखो पहले वाले टर्म में जीरो इंटू डी आया, दूसरे वाले टर्म में वन इंटू डी आया, थर्ड टर्म में टू इंटू डी आया, फोर्थ टर्म में थ्री इंटू डी आया, तो एनवे टर्म में क्या आएगा, n minus one into D. So this is n term. तो मैं इस चीज को ऐसे भी लिख सकता हूं, n by two A plus A plus n minus one into D, ऐसे भी लिख सकते हैं कि नहीं? यस, ऐसे भी लिख सकते हैं। What is this? This is first term and what is this? This is nth term, we can say last term. So n by two, we can say it is T one plus T N, right? अगर मैं n को इधर ले जाता हूं नीचे, तो sum of n terms divided by n is equal to T one plus T N by two, yes और नो? तो ये होता क्या है, sum upon number of terms is nothing but average, right. तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि AVERAGE OF AP वही होता है जो फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म का AVERAGE होता है? यस। एक एग्जांपल से देखते हैं, हम इसको समझते हैं। देखो जैसे मैंने एक सीरीज ली, बड़ी सिंपल सी, टू फोर सिक्स एट टेन, ठीक है, पांच कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स हैं। तो फर्स्ट और लास्ट टर्म का जो AVERAGE होगा वो क्या होगा, two plus ten by two, यानी कि सिक्स, राइट। तो आप ऐसा भी देख कह सकते हो कि ये जो सिक्स है ना वो इस सीरीज का एग्जैक्ट मिडिल टर्म है, है ना। तो AVERAGE OF AP क्या होता है, मिडिल टर्म भी होता है। अच्छा, अगर आपको फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म दे दिए जाए तो आप AVERAGE OF AP निकाल सकते हो उन फर्स्ट और लास्ट का AVERAGE निकालकर। लेकिन कई बार सवाल को घुमाने के लिए एग्जामिनर सेकंड और सेकंड लास्ट का सम भी आपको दे देता है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि एपी सीरीज में फर्स्ट और लास्ट टर्म का जो सम होता है वो वही होता है जो सेकंड और सेकंड लास्ट टर्म का सम होता है। अगर थर्ड और थर्ड लास्ट टर्म है तो उनका सम भी वही होगा। तो फर्स्ट और लास्ट का सम, सेकंड और सेकंड लास्ट का सम, थर्ड और थर्ड लास्ट का सम सेम ही होता है, एंड सो ऑन, ठीक है।
अब देखो यहाँ पर तो हमें मिडिल टर्म दिखाई दे रहा है तो वो इसका AVERAGE हो गया। कई बार सीरीज में इवन नंबर ऑफ टर्म्स होते हैं, जैसे कि अगर मैं सीरीज को 2, 4, 6, 8, 10 और 12 तक एक्सटेंड कर दूं तो यहाँ पर 6 टर्म्स हैं, तो 6 टर्म में मिडिल टर्म हमें नहीं पता कौन सा होगा, राइट। ठीक है, आप कह सकते हो सर ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, तो ना तो ये मिडिल टर्म है ना ये मिडिल टर्म है। इस पूरी डिस्टेंस को लेट सपोज ये 6 यूनिट की डिस्टेंस है, अगर मैं इसको बराबर बराबर डिवाइड करूंगा तो 3 टर्म इधर और 3 टर्म इधर निकाल दूंगा, तो एग्जैक्ट मिड में क्या लाई करेगा, 6 और 8 के बीच का नंबर, यानी 6 और 8 का AVERAGE यानी कि 7, राइट। और वही फर्स्ट और लास्ट का AVERAGE होगा, यानी 2 प्लस ट्वेल्व बाई टू जब आप करोगे तो क्या आएगा, फोर्टीन बाई टू यानी कि 7, ये सीरीज का AVERAGE होगा। तो AVERAGE किसी भी एपी का हमेशा मिडिल में लाई करेगा, चाहे वो टर्म के रूप में दिखे या ना दिखे, लेकिन होगा जरूर, है ना। जो मिडिल में चाहे वो दिख रहा है या नहीं दिख रहा है, लेकिन होगा एकदम मिड पॉइंट, राइट। ये बात सभी को क्लियर है। चलिए अब जैसे, अ, यहाँ पर तो 5 टर्म है, तो मुझे पता है कि तीसरा टर्म मिडिल टर्म है। अब लेट सपोज किसी सीरीज में 15 टर्म है, अगर किसी सीरीज में 15 टर्म्स हैं तो उसका मिडिल टर्म कौन सा होगा? तो देखो मिडिल टर्म होता है n plus one by two, यानी पंद्रह प्लस एक बाई टू यानी एट्थ टर्म। जो इस सीरीज का आठवां टर्म होगा ना वो मिडिल टर्म होगा। जैसे इस सीरीज में 5 टर्म है तो five plus one by two यानी सिक्स बाई टू यानी थर्ड टर्म, तीसरा टर्म इसका मिडिल टर्म है, है ना। तो ये चीज भी आपको पता होनी चाहिए, राइट। अब जो चीज हमने यहाँ पर सीखी है इसको अप्लाई करते हुए हम सवाल देखते हैं किस तरीके से पूछे जा सकते हैं। AVERAGE of 5 consecutive even numbers is 56, ठीक है। Find the highest integer among them. तो 5 कॉन्सेक्यूटिव इवन इंटीजर्स हैं, 1 2 3 4 5, इनका AVERAGE क्या है 56। अब जिसको कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा वो इस सवाल को कैसे करेगा कि लेट सपोज के पहला नंबर है ए, दूसरा नंबर है, इवन नंबर्स हैं तो दो दो के गैप में होंगे, A plus two, A plus four, A plus six, A plus eight, ऐसे मानेगा, है ना। फिर इन सबको ऐड करेगा, डिवाइड बाई 5 करेगा और इसको बराबर रखेगा 56 के, सॉल्व करेगा, सॉल्व करने के बाद ए की वैल्यू निकालेगा, ए की वैल्यू निकालने के बाद फिर ए प्लस एट जो हाईएस्ट नंबर है उसकी वैल्यू निकालेगा। अब आप सोच लो कि कितना लंबा प्रोसेस यहाँ पर आपको फॉलो करना पड़ेगा if you do not know this concept, right. तो देखो कॉन्सेप्ट के थ्रू हम कैसे करेंगे, एक सेकंड में सवाल सॉल्व हो जाएगा। 5 कॉन्सेक्यूटिव इवन नंबर्स हैं और इवन नंबर्स का मतलब कि सब में दो दो का गैप होगा। कॉन्सेक्यूटिव इवन नंबर्स मतलब दो दो के डिफरेंस पर होंगे। इसका मतलब ये जो सीरीज है वो क्या है, एपी है, है ना। तो एपी में जो AVERAGE होता है ना वो हमेशा क्या होता है, मिडिल टर्म होता है। यानी इस सीरीज का मिडिल टर्म क्या हो गया, 56 हो गया। कॉन्सेक्यूटिव इवन नंबर्स हैं तो 56 के बाद क्या आएगा, 58, और 58 के बाद क्या आएगा, 60। So highest term, highest integer जो इनमें है वो क्या है, 60, राइट। चलिए, if the average of 7 consecutive integers और seven consecutive numbers is t, how much will the average increase by if next three consecutive numbers are also added? ठीक है, तो इस सवाल को कैसे करें, देखो सात कॉन्सेक्यूटिव इंटीजर्स है हमारे पास, एक दो तीन चार पांच छह सात। ये सात इंटीजर मेरे पास पहले से ही थे, उसके बाद मैं तीन और ऐड कर देता हूं तो अब मेरे पास दस इंटीजर हो जाएंगे। पहले सात इंटीजर का जो AVERAGE है वो कौन सा नंबर होगा, seven plus one by two यानी एट बाई टू यानी फोर्थ नंबर। तो फोर्थ नंबर इसका मिडिल टर्म होगा जो कि किसके बराबर होगा, AVERAGE के बराबर, यानी कि इसका जो फोर्थ टर्म है वो टी हो गया, राइट। इस सीरीज का फोर्थ टर्म हो गया टी। अब अगर मैं यहां पर टोटल तीन टर्म और ऐड कर देता हूं तो अब टोटल कितने टर्म्स हो गए, ten terms, right, ten terms. और टेन टर्म्स का जो AVERAGE है वो कहां पर लाई करेगा, तो इवन नंबर ऑफ टर्म्स है, तो देखो पांच टर्म आप ये वाले छोड़ो और पांच टर्म ये वाले छोड़ो, तीन प्लस सॉरी पांच प्लस पांच टोटल दस हो गए, तो AVERAGE एकदम मिडिल में लाई करेगा, जो कि यहां पर हमें दिख नहीं रहा है लेकिन है फिर भी, ठीक है। तो मिडिल में क्या लाई करेगा, तो आप ये देखो कि ये कॉन्सेक्यूटिव क्या है, नंबर्स है, ना कि इवन ना ऑड। तो वन वन के गैप में होंगे तो हम कह सकते हैं टी के बाद क्या आया, टी प्लस वन, फिर क्या आएगा टी प्लस टू। और जो इस पूरी सीरीज का AVERAGE है, मतलब दस नंबर की जो सीरीज है उसका जो AVERAGE है ना वो यहां लाई करेगा। तो टी प्लस वन और टी प्लस टू के बीच में क्या लाई करेगा, we can say t plus one point five. भाई इन दोनों का AVERAGE निकालो, टी प्लस वन पॉइंट फाइव। तो इस पूरी सीरीज का AVERAGE क्या हो गया, टी प्लस वन पॉइंट फाइव, जो कि पहले क्या था टी, सात टर्म्स का AVERAGE था टी, अब टी प्लस वन पॉइंट फाइव हो गया, मतलब कितने से इंक्रीज हो गया, वन पॉइंट फाइव से इंक्रीज हो गया, राइट। सिंपल कॉन्सेप्ट। आगे देखिए, there are 25 consecutive odd integers, the average of last 15 is n, find the average of all the numbers, right. तो 25 ऑड इंटीजर्स हैं हमारे पास। 25 ऑड इंटीजर्स में पहला टर्म मैंने मान लिया T1, है ना, लास्ट 15 को छोड़ दो तो कितने बचे, 10 बचे, तो T1 से T10 एक तो हो गया ये, और लास्ट 15 कहां से कहां तक लाए करेंगे, T11 से लेकर T25 तक, ये आखिरी के 15 हो गए। यस, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं, ठीक। तो हमसे कहा गया कि आखिरी के जो 15 है ना उनका AVERAGE n है, तो ये जो 15 नंबर्स हैं, 15 नंबर्स का AVERAGE मिडिल टर्म होगा, राइट, क्योंकि कॉन्सेक्यूटिव ऑड नंबर्स हैं। तो अगर ये मिडिल टर्म की अगर हम बात करें तो इस सीरीज में मिडिल टर्म कौन सा आएगा, तो यहाँ पर how many terms are there, 15। 15 में मिडिल टर्म क्या होता है, 15 प्लस वन बाई टू, यानी कि एट्थ टर्म। तो इस सीरीज का एट्थ टर्म कहां पर होगा, पहला टर्म अगर 11 से स्टार्ट हो रहा है तो एट्थ टर्म कौन सा होगा, एटीन्थ, है ना। अगर सीरीज 11 से स्टार्ट हुई है तो आठवें नंबर पर क्या आएगा, 18, यानी कि इस सीरीज में जो T18 है वो इसका AVERAGE है जो कि किसके बराबर है, एन के बराबर है, right. T eighteen is equal to N. Find the average of all the numbers. तो ये 25 नंबर अगर मैं शुरुआत से एंड तक देखूं तो 25 नंबर है, तो इनका AVERAGE कौन सा टर्म होगा, T, uh, twenty five plus one by two, यानी कि थर्टींथ टर्म, है ना। So we need to find out T thirteen, right. हमें क्या चाहिए, टी थर्टीन चाहिए, टी थर्टीन हमें चाहिए। हमारे पास टी एटीन की वैल्यू क्या है, एन। अब देखो टी एटीन से टी थर्टीन जाना है, मतलब यहाँ पर 5 का गैप है, तो यहाँ 10 का गैप होगा, एन माइनस टेन। क्यों 10 का गैप होगा? बिकॉज हर एक दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स में दो दो का गैप होगा, बिकॉज कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स हैं, दो दो के डिफरेंस पर होंगे, राइट। तो अगर मुझे 5 टर्म शिफ्ट करना है तो मुझे टोटल दो इंटू पांच दस का गैप यहां पर जनरेट करना पड़ेगा। तो मतलब इस पूरी सीरीज का AVERAGE क्या होगा, एन माइनस टेन। क्लियर? चलो अगला देखो, average of first 5 terms of an AP is 30, common difference is 4, find the first term of the series. कोई फॉर्मूला वगैरह किसी भी चीज की जरूरत नहीं है। पहले 5 टर्म हमें दिए गए हैं और इनका क्या दिया गया, AVERAGE. तो हमें पता है कि एपी में जो AVERAGE होता है वो हमेशा मिडिल टर्म होता है, तो यहाँ पर मिडिल टर्म क्या है, 30, यानी ये मिडिल टर्म हो गया 30, राइट। और कॉमन डिफरेंस 4 है, मतलब ये जो है 4 कम होगा इससे, ये भी इससे 4 कम होगा, 4 4 कम कर दो तो 4 कम करोगे तो टोटल 8 कम हो जाएगा। यहाँ पर ये जो फर्स्ट टर्म आएगा क्या आ जाएगा, 22, डायरेक्ट आंसर। अगला देखिए, S one is a series of 5 consecutive numbers. इस टाइप के सवाल Bank Exams में बहुत पूछे जाते हैं। तो एस वन एक सीरीज है जिसमें 5 कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं, 1 2 3 4 5। Average of first 3 terms is 9। तो अगर मैं इसके पहले 3 टर्म को देखता हूं, केवल इन तीनों को, इनका AVERAGE 9 है। तो देखो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं तो डेफिनेटली ये किसमें होंगे, एपी में होंगे। अगर ये एपी में होंगे तो मिडिल टर्म इनका AVERAGE होगा, यानी कि मिडिल टर्म क्या हो गया, 9 हो गया। अब जब ये कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं तो इससे पहले 8 आएगा, फिर 10 आएगा, फिर 11 और फिर 12। तो एस वन सीरीज मुझे पता चल गई। S two is a series of 4 consecutive even numbers. तो एक दूसरी सीरीज है मेरे पास एस टू, जो क्या है, 4 कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स की सीरीज है, है ना। और यहां पर दिया गया है second lowest term of S two, यानी कि ये this is lowest, this is second lowest, it is 6 more than largest term of this. तो इसका लार्जेस्ट टर्म क्या है एस वन का, 12, तो 12 से 6 मोर यानी कि 18 हो गया। और ये जो सीरीज है ना वो इवन नंबर्स की सीरीज है। हमें क्या चाहिए यहाँ पर, average of S two series. अच्छा AVERAGE क्या होगा यहाँ पर, देखो ये 18 है तो इसके बाद इवन नंबर क्या आएगा, 20, और AVERAGE एकदम मिडिल में लाई करता है, मतलब इन दोनों के बीच में लाई करेगा, तो 18 और 20 के बीच में क्या लाई कर रहा है, 19। तो इसका जो AVERAGE होगा वो क्या होगा, 19, ऑप्शन बी। डन। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 देखें। S one is a series of 5 consecutive multiples of 4।
वन टू थ्री फोर फाइव, तो ये चार के मल्टीपल है, ठीक है, यानी चार चार के डिफरेंस में सीरीज होगी, चार चार के डिफरेंस में टर्म्स होंगे। अच्छा, इसका जो सम है वो हंड्रेड है, इन नंबर्स का सम अगर हंड्रेड है तो AVERAGE क्या हो गया, because there are five terms, there are five terms, average is hundred, sorry total is hundred, so average must be hundred by five यानी कि ट्वेंटी, यानी कि ट्वेंटी इसका मिडिल टर्म होगा, जो AVERAGE है वो मिडिल टर्म है, एपी है ना, ठीक है। और चार चार के मल्टीपल है तो इससे चार कम किया तो सोलह, इससे चार कम किया बारह, इसमें चार ऐड किया चौबीस, इसमें चार ऐड किया अट्ठाईस, राइट। ये टर्म्स हो गए मेरे पास। S two is a series, एक एस टू सीरीज भी मेरे पास है, this is S one series. S two series क्या है? S two is a series of four consecutive even numbers. तो ये जो है इवन नंबर्स है, मतलब दो दो के डिफरेंस पर होंगे, है ना, ये इवन नंबर्स की सीरीज है, तो ये दो दो के डिफरेंस पर होंगे। सवाल ये कह रहा है कि second term of S two, इसका जो सेकंड टर्म है that is six less than highest term of this number, this series. तो इससे सिक्स कम किया तो ये बाईस आ गया, और ये इवन नंबर्स की सीरीज है तो बाईस से कम क्या होगा बीस, बाईस के ऊपर क्या होगा चौबीस, और फिर होगा छब्बीस। Find the average of series S two. Average कहाँ लाई करता है? एकदम मिडिल में, तो बाईस और चौबीस के बीच में क्या लाई कर रहा है? तेईस। तो इसका आंसर क्या हो गया? Twenty three, option C. Done, yes. उम्मीद करता हूं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गया होगा। एक बहुत प्यारा सा छोटा सा सवाल है। अच्छा ये वाला और कर लेते हैं। Okay okay, question number same हो गया ना, six. So this is seventh question. Find the average of all two digit numbers which leave a remainder of two when divided by six. ऐसी संख्या जिनको दो से डिवाइड कर, छह से डिवाइड करने पर दो का शेष बचे, दो का रिमाइंडर बचे, ऐसे सभी टू डिजिट नंबर्स का मुझे क्या निकालना है? AVERAGE निकालना है। तो मैं इसको कैसे करूंगा देखो, देखो जो नंबर छह से डिवाइड होने पर दो का रिमाइंडर देता है, मतलब वो नंबर सिक्स के मल्टीपल से दो ज्यादा होगा, है ना। तो n की वैल्यू क्या होगी? सबसे पहले हम k की वैल्यू रखेंगे जीरो, k की वैल्यू जीरो रखेंगे तो पहला ऐसा नंबर टू आएगा। फिर नेक्स्ट ऐसा नंबर क्या आएगा? K की वैल्यू वन रख दो, छह इंटू एक छह प्लस दो आठ। फिर k की वैल्यू तीन रख दो, सॉरी दो रख दो, बारह प्लस दो चौदह, फिर अट्ठारह प्लस दो बीस, फिर छह इंटू चार चौबीस प्लस दो छब्बीस, है ना, एंड सो ऑन। आखिरी टर्म क्या आएगा इस सीरीज में? तो पहली बात तो हमें केवल टू डिजिट नंबर चाहिए, तो पहले दो नंबर हमने यहां से हटा दिए, है ना, ये सिंगल डिजिट नंबर है तो इनकी मुझे जरूरत नहीं है। आखिरी छह का मल्टीपल क्या होता है टू डिजिट में? 96, सौ से जस्ट पहले छह का मल्टीपल है 96, तो 96 प्लस टू इस सीरीज का आखिरी टर्म होगा 98।
तो अगर मैं इन टर्म्स को ध्यान से देखूं तो यहाँ पर देखो छह का डिफरेंस है, यहाँ पर भी छह का डिफरेंस है। इसका मतलब ये जो सीरीज है उसमें डिफरेंस कांस्टेंट है, मतलब ये सीरीज क्या है, एक एपी है। और एपी में अगर मुझे AVERAGE निकालना है तो मुझे कुछ नहीं करना, सिर्फ फर्स्ट और लास्ट का AVERAGE निकाल देना है, यानी 14 प्लस 98 डिवाइडेड बाई 2, यानी कि 112 अपॉन 2, यानी कि आंसर मेरा क्या आएगा, 56 आएगा, right, option B 56 is correct answer. Okay, चलिए उम्मीद करता हूं पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। तो एक छोटा सा प्यारा सा सवाल आपके लिए होमवर्क है ना, जितने लोगों ने वीडियो देखा है उन सबके लिए इसका आंसर कमेंट करना मैंडेटरी है। Sum of the second and the second last term of a series is 19, series of 19 consecutive odd numbers is 130। तो 19 consecutive odd numbers की एक सीरीज है जिसके सेकंड और सेकंड लास्ट टर्म का सम 130 है। Find the average of first 18 terms of this series. पहले 18 टर्म्स का AVERAGE क्या होगा, ठीक है। तो इसका आंसर सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो आप अपने दोस्तों के साथ इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.